इस वीडियो का टॉपिक है कि पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में ए आर और एम आर एक दूसरे के बराबर क्यों होते हैं। क्या बोला कि पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में जो ए आर है और एम आर है दोनों इक्वल क्यों होते हैं। अब ये इक्वल क्यों होते हैं इससे पहले जान लेते हैं कि ए आर का मीनिंग क्या होता है और एम आर का मीनिंग क्या होता है। तो देखिए ये लिखा हुआ टॉपिक कि जो ए आर है उसको कहते हैं औसत आगम और जो एम आर है उसको कहते हैं सीमांत आगम। यहाँ पे लिखा हुआ है ए आर का जो फुल फॉर्म है वो है average revenue, A for average और आर फॉर रेवेन्यू। तो इस प्रकार से ए आर का हिंदी में पूरा नाम हो गया औसत संप्राप्ति भी बोलते हैं इसको, औसत आय भी बोलते हैं और औसत आगम भी बोलते हैं। ओके, उसके बाद दूसरा है M R, M for marginal और आर फॉर रेवेन्यू। तो इस प्रकार से इसका हिंदी में अर्थ हो गया पूरा सीमांत संप्राप्ति। तो एम आर हो गया सीमांत संप्राप्ति और ए आर हो गया औसत संप्राप्ति। अब बात हो रही है कि पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में, क्योंकि टॉपिक यही है कि पूर्ण प्रतियोगिता में औसत आगम अर्थात ए आर और एम आर एक दूसरे के बराबर क्यों होते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे लिखा है A R is equal to M R, अर्थात इन दोनों का जो मान होता है, वैल्यू होती है, वो एक दूसरे के बराबर ही होती है। तो लिखेंगे इस प्रकार से A R is equal to M R. अब ये होता क्यों है, इसको समझना है कि यह होता क्यों है। तो इससे पहले ये जान लेते हैं कि जो पूर्ण प्रतियोगिता होती है उसमें क्या होता है कि उद्योग कीमत को निर्धारित करता है। उद्योग अर्थात जो किसी वस्तु को बनाने वाली फैक्ट्री है वह जिस वस्तु का उत्पादन करती है वो उस वस्तु का मूल्य निर्धारित कर लेती है, पहली बात। और उसके नीचे होती है फर्म, जो उस वस्तु को बेचने का काम करती है। फर्में बहुत सारी हो सकती है एक वस्तु को बेचने वाली। तो ऐसे में क्या होगा कि उद्योग द्वारा कि जो कीमत फर्म के लिए तय की गई है कि ये चीज़ मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, और आप इस वस्तु को इसी ही कीमत पर बेचेंगे, ठीक है, तो फर्म कीमत में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं कर सकती है। उसे उसी कीमत पर बेचना पड़ता है कि जो कीमत उद्योग द्वारा तय की जाती है। उदाहरण के लिए मेरे हाथ में ये पानी की बोतल है, ओके।
अब ये जो बोतल है, माना कोई कंपनी बनाती है और उस कंपनी का नाम है बोतलम, ठीक है, क्या उसका नाम? बोतलम। तो वो कंपनी क्या है? वो फैक्ट्री है या उसको उद्योग कहेंगे। और माना बात फर्म मेरी है, ठीक है, और मैं क्या करता हूँ कि बोतलम कंपनी से बोतल खरीदता हूँ। क्या करता हूँ? बोतल खरीदता हूँ। और कितनी बोतल खरीद सकता हूँ मैं, लेकिन प्राइस जो होगा वह इस कंपनी द्वारा जो तय होगा उसी कंपनी द्वारा तय कीमत पर मैं उसको बेच सकता हूँ। माना कि उद्योग से मुझे यह एक बोतल का प्राइस मिला कि आप आठ रुपए के हिसाब से इसको बेचेंगे। अब मेरी मर्जी में दो सौ भी ला सकता हूँ, ठीक है, सौ भी ला सकता हूँ, उससे कम भी ला सकता हूँ और ज़्यादा भी ला सकता हूँ। तो माना बात मैं दस बोतल ला गया, ओके, तो मैंने दस बोतल बेची, ठीक है, और, और दस को हम क्या करेंगे, आठ से गुणा कर देंगे तो दस अटो अस्सी, तो आठ बोतलों की कीमत कितनी हो जाएगी, अस्सी रुपये हो जाएगी। दो बोतल बेचूं तो प्राइस वही रहेगा, आठ रुपये रहेगा। ऐसा नहीं कि नौ ले लिया, अगले ग्राहक से दस ले लिया। क्वांटिटी मात्रा कितनी भी बेचूं, ठीक है, उसको बेच सकता हूं, उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। मात्रा को तुम कम बेचो, अर्थात आप चार बेचो या पचास बेचो, मांग ज़्यादा होगी तो ज़्यादा बेचेंगे और मांग कम होगी तो कम ही बिकेगा, ओके। लेकिन प्राइस एक ही रहेगा। तो पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में उद्योग द्वारा फर्म को जो वस्तु दी जाती है, फर्म उस कीमत पर वस्तु को बेचती है, वह कीमत में किसी प्रकार का बदलाव नहीं कर सकती है। अर्थात कहने का अर्थ क्या है कि कीमत क्या होती है, एकदम से स्थिर होती है, जैसे कि मैंने इस बोतल का उदाहरण दिया, ओके। तो कीमत क्या होती है, एक समान रहती है पूरे मार्केट के अंदर। यदि बोतल पूरे मार्केट के अंदर बिकेगी तो प्राइस एक ही रहेगा, एट रुपीज़ पर बोतल, ठीक है। अब इसको समझते हैं। यहाँ पे देखिए कि P फॉर होता है प्राइस और Q फॉर होता है क्वांटिटी। यदि हम इन दोनों को गुणा करते हैं, P into Q is equal to हो जाएगा टी आर, ठीक है। टी आर का मतलब होता है टोटल रेवेन्यू। टोटल रेवेन्यू का मीनिंग हो गया कुल संप्राप्ति, कुल संप्राप्ति। अब P की जगह मैं यहाँ पे आठ रुपये रख लेता हूँ, ठीक है जी, बोतल बेची माना बात, तो आठ को तीन से गुणा करेंगे तो मुझे कुल आय कितनी प्राप्त होगी, ट्वेंटी फोर रुपीज प्राप्त होगी, चौबीस रुपये प्राप्त होगी, ओके। तो इसको इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, P into Q is equal to T R, ठीक है। ये तो इसका फॉर्मूला हो गया।
कि टी आर कैसे निकाला जाएगा। अब इसके बाद क्या आता है कि हम बात कर रहे हैं ए आर की बात कर रहे हैं कि A R, A R means होता है Average Revenue. यहाँ याद रखना है, बार बार नहीं बताया जाएगा, क्योंकि Average Revenue को हम सॉल्ट में ए आर कह रहे हैं, या इसको कहते हैं औसत संप्राप्ति, औसत आय, औसत आगम। बात एक ही है, चाहे आप संप्राप्ति बोलो, आय बोलो, आगम बोलो, तो तीनों का नाम याद रखना है, ठीक है। तो ए आर कैसे निकाला जाएगा, औसत संप्राप्ति, इसके लिए फॉर्मूला है कि T R divided by Q. क्या करना है, जो कुल संप्राप्ति है उसमें बेची गई जो मात्राएं हैं कि कितनी बोतल बेची, पाँच बेची, छः बेची, सात बेची, आठ बेची, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, उसका भाग देना है। ओके, तो जैसे इसी का हमने अभी औसत निकालना है कि टोटल रेवेन्यू अभी यहाँ पे कितनी प्राप्त हुई हमें, ये हमें हुई ट्वेंटी फोर रुपीज़। बोतल कितनी बिकी, तीन, ठीक है। तो टी आर तो ये हो गया हमारा ट्वेंटी फोर और क्यू हो गया थ्री, थ्री का भाग देना है चौबीस में, ठीक है। तो ये होगा तीन और टू चौबीस। तो इस प्रकार से हमारा जो ए आर निकल के आ गया वो निकल के आ गया आठ रुपया। कितने रुपये आ गया, आठ रुपया। और इस आठ को यदि हम नीचे से गुणा कर देंगे तो क्या होगा, आठ तिया चौबीस। तो इस प्रकार से एक बोतल का दाम निकल गया कितना, आठ रुपया। तो औसत जब भी निकाला जाता है तो औसत निकालने के लिए हमेशा क्वांटिटी या जो निर्गत होता है आउटपुट, उसका भाग देना पड़ता है। किसका भाग देना पड़ता है, आउटपुट का। जैसे हम बोतल की बात कर रहे हैं तो माना बात तीन ही बोतल बिकी तो और उससे आय कितनी मिली, ट्वेंटी फोर रुपीज़। तो तीन का भाग चौबीस में देंगे तो आठ रुपये आ गया। ओके, तो इस प्रकार से ये हमारा हो गया ए आर। अब ए आर के बाद होता है एम आर, ठीक है। अब एम आर निकालने के लिए क्या करना है, ठीक है, एम आर का फॉर्मूला है कि delta T R divided by delta Q. तो एम आर अर्थात Marginal Revenue. तो Marginal Revenue के लिए ये सूत्र जैसे हमने लिखा है यहाँ पे डेल्टा टी आर। तो डेल्टा का अर्थ होता है परिवर्तन, कि टी आर अर्थात कुल संप्राप्ति में कितना परिवर्तन हुआ और या नीचे भी क्वांटिटी या निर्गत या आउटपुट में कितना परिवर्तन हुआ, ठीक है। इसके आधार पर हमारा क्या निकलेगा, एम आर निकलेगा। तो एम आर निकालने के लिए हम देखते हैं कि जैसे हम बोतल की बात की कि पांच बोतल, यहाँ पे देखिए फाइव बोतल बेचने से चालीस रुपया मिलता है, ठीक है, अर्थात बेचने से चालीस रुपये की प्राप्ति होती है। पांच बोतलों को बेचने, अर्थात पांच बोतलों को बेचने से चालीस रुपये की प्राप्ति होती है। कैसे होती है, आठ गुणा गया पाँच, आठ पंजे चालीस रुपये की प्राप्ति होती है, ठीक है। अब इसको कैसे निकालते हैं देखिए यहाँ पे, कि चालीस हमने यहाँ पे रख दिया। ओके, माइनस करना है इसके ऊपर वाली संख्या थर्टी टू, ठीक है। अभी आ जाएगा, यहाँ पे हो गया बाई में पाँच और इसको घटाना है चार, ये बराबर हो गया कितना कि बत्तीस में से चालीस गया आठ और पाँच में से चार गया एक और एक का भाग आठ पे देंगे तो क्या हो जाएगा, आठ निकल कर आ जाएगा। ओके, अब ये कैसे हुआ देखिए कि जो एमआर होता है Marginal Revenue या सीमांत आगम, इसका अर्थ होता है कि एक अतिरिक्त इकाई को बेचने से, एक अतिरिक्त अर्थात कि चार बोतल बेचने से बत्तीस रुपए की प्राप्ति होती है, ठीक है। चार बोतल बेचने से बत्तीस रुपये आते हैं और पांचवी बोतल बेची तो कितने रुपए आ गए, चालीस रुपये आ गए। तो टीआर में कितनी वृद्धि होगी, पांचवी बोतल बेचने से चालीस और चार पे कितनी थी, बत्तीस। तो हमने क्या करना है कि चालीस में से बत्तीस को चेंज करना है यहाँ पे डेल्टा टी आर में। ओके, तो चालीस में से बत्तीस गया आठ, और एक अतिरिक्त इकाई बेचने से पहले कितनी बोतल बेचा चार, उसके बाद बेचा पाँच, तो क्वांटिटी कहाँ है, नीचे है बाई में, तो पाँच ऋण चार बराबर एक, तो आठ बटा एक हो गया, तो एक का भाग आठ में देंगे तो ये हो गया आठ, क्या हो गया आठ। तो इस प्रकार से ये हमारा क्या हो जाएगा, एम आर या सीमांत संप्राप्ति की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पे ये तो हो गया कि टी आर कैसे निकलेगा, कुल संप्राप्ति कैसे आएगी, औसत संप्राप्ति कैसे आएगी, और जो हमारा एम आर है सीमांत संप्राप्ति या सीमांत आगम वो किस प्रकार से आएगा, ये चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बताई, ठीक है। अब देखिए हम बात कर रहे हैं कि A R is equal to M R, कि दोनों बराबर होते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा यहाँ भी आठ आया, ए आर आठ आया, ठीक है, और एम आर यहाँ भी आठ आया, अर्थात आठ आठ रुपये दोनों की वैल्यू आ रही है, इसलिए दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए। अब आपने क्या करना है, क्योंकि हमें इकोनॉमिक्स की भाषा में समझना है, तो अब हमें जो बोतलों की बात में बेच कर रहा था बेचने की, उसके लिए तालिका बनानी है, ठीक है। तो माना बात एक काल्पनिक तालिका है, पहले पे लिखा है पी, दूसरे पे लिखा है क्यू, तीसरे पे लिखा है टी आर, चौथे पे लिखा है ए आर और पांचवें पे लिखा है एम आर। तो इस प्रकार से एक दो तीन चार पाँच, पाँच कॉलम आपने क्या करने हैं, तैयार करने हैं, ठीक है। पहले पे लिखा है पी, पी फॉर हो गया प्राइस, आप यहाँ पे पी भी लिख सकते हैं, जैसे हमारा लिखा है आप कीमत लिख सकते हैं, ठीक है, पी फॉर प्राइस, हिंदी में हो गया कीमत। दूसरे में है क्वांटिटी, यहाँ पे लिखेंगे मात्रा, ठीक है, या निर्गत भी कह सकते हैं उसको, ओके। टी आर यहाँ पे लिखेंगे आप कुल संप्राप्ति या कुल आय या कुल आगम, ठीक है। ए आर की जगह आप क्या लिख सकते हैं, औसत संप्राप्ति, औसत आगम, औसत आय, और MR की जगह सीमांत संप्राप्ति, सीमांत आय और सीमांत आगम लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके नीचे इंग्लिश में भी ब्रैकेट के अंदर डाल सकते हैं पी क्यू पी को टी आर, ए आर और MR, ओके। अब क्या करना है कि हमने कहा कि पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म जो वस्तु बेचती है उद्योग द्वारा जो कीमत तय होती है उसी पर बेचती है। हमने उदाहरण के लिए लिया है कि कोई फर्म क्या करती है, बोतल लेती है उद्योग से और उद्योग से मिलता है उसको आठ रुपये पे, कि आपको आठ रुपये के हिसाब से बोतलों को बेचना है, ठीक है। अब चाहे आप कितने बेचो, लेकिन प्राइस हर बोतल का एक आठ ही रुपया रहेगा। तो हमने क्या लिख दिया, सब जगह आठ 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 आठ। अब कैसे आया, पहले क्वांटिटी लेनी है, जीरो से स्टार्टिंग करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, अर्थात पाँच बोतल बेचने का यहाँ पर क्या है, क्वांटिटी मात्रा है, आउटपुट है या निर्गत है, ठीक है। और इसी के आगे आप कीमत एक समान लिखेंगे, कीमत क्या लिखेंगे, एक समान लिखेंगे। उदाहरण के लिए आठ आठ लिखा है, यदि यहाँ दस दस आता दस दस लिखेंगे, ठीक है, पंद्रह लिखेंगे तो सब जगह पंद्रह ही आएगा, पच्चीस लिखेंगे तो सब जगह पच्चीस ही आएगा, ठीक है। तो हमने आठ रुपये लिया है, ओके, और क्वांटिटी ले ली इतनी। अब टी आर कैसे आता है, जैसे हमने यहाँ पे कहा P into Q, P into Q is equal to T R. तो यहाँ पर आठ है, यहाँ पे जीरो है, तो आठ को जीरो से गुणा करेंगे तो कुल संप्राप्ति क्या होगी, जीरो। अर्थात बोतल जब हम बेचेंगे ही नहीं, अर्थात क्वांटिटी क्या है, जीरो है, तो पैसा प्राप्त होगा, कुछ प्राप्त नहीं होगा, तो टी आर क्या होगा, जीरो। अब देखिए अगली, अगला नंबर देखिए, एक बोतल, पहली बोतल बिकी, ठीक है, तो एक को आठ से गुणा करेंगे कितना हो गया, आठ रुपये, आठ एक हमको आठ, ठीक है। उसके बाद उसने दो बोतल बेची, ठीक है, दो बोतल बेची, आठ दूने सोलह, तीन बोतल बेची, आठ तिया चौबीस, चार बोतल बेची, आठ चौको बत्तीस, पाँच बोतल बेची, आठ पंजे चालीस, ठीक है, या पाँच अट्टू चालीस। इस प्रकार से देखिए ये टी आर निकाली जाएगी, अर्थात इन दोनों को आपस में गुणा करते चले जाएंगे। इसीलिए हमने यहाँ पहले आपको बताया यहाँ पे कि P इंटू क्यू के रूप में निकलेगा टी आर, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि पहली बोतल आने पर कुल आय कितनी प्राप्त हो रही है, आठ रुपये प्राप्त हो रही है। दो बोतल बेचने पे ज़्यादा ही होगी, ठीक है। और जब वो पांच बोतल बेचता है तो उसको चालीस रुपये की प्राप्ति होती है, लेकिन कीमत क्या रहती है, सेम रहती है, आठ आठ रुपया, ठीक। आगे देखिए ए आर अर्थात औसत आगम कैसे निकालेंगे। औसत आगम निकालने के लिए, क्योंकि यहाँ जीरो है, इसको भी डैश कर देंगे, इसको भी डैश कर देंगे, यहाँ कुछ नहीं आएगा, ठीक है। अब औसत निकालने के लिए क्या करना है कि जैसे हमने यहाँ कहा कि T R divided by Q, कि आपने क्या करना है, ये टी आर है तो टी आर की वैल्यू देखिए कितनी है, यहाँ पे आठ है और क्यू कितना है, एक है, तो आठ में एक का भाग देंगे तो आठ आएगा, ठीक है। उसके बाद सोलह में दो का भाग देना है तो आठ आ गया, चौबीस में तीन का भाग देना है तो आठ तिया चौबीस, यहाँ आठ आ जाएगा, और चार का भाग आठ में देंगे तो आठ चौको बत्तीस, और पाँच का भाग हम चालीस में देंगे तो पाँच अटू चालीस। तो इस प्रकार से यहाँ पे देखिए ए आर हमारा क्या आ गया, आठ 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 आठ, ठीक है। तो यह बोतल की प्रति इकाई कीमत है, अर्थात आप देखेंगे ए आर यहाँ भी आठ रुपये है, कितना है, कीमत के बराबर है, यहाँ भी कितना है ए आर, वो भी कीमत के बराबर ही है। ओके, यहाँ तक तो बात हो ही क्लियर। अब आगे चलते हैं कि एम आर कैसे निकाला जाएगा। तो एम आर निकालने के लिए जैसे मैंने कहा था कि delta T R divided by delta Q, इस प्रकार इस सूत्र से निकालेंगे। अब कैसे निकालेंगे अभी देखिए, यहाँ जीरो डैश होगी, ये अंक जो यहाँ पे टी आर का है ये वाला आपने सीधे यहाँ ले जाना है। ओके, अब क्या करना है, यहाँ से सोलह में से बत्तीस को माइनस करना है, अर्थात sixteen minus eight is equal to eight. Okay, उसके बाद ट्वेंटी फोर में से सिक्सटीन घटाइए एट, बत्तीस में से ट्वेंटी फोर निकालिए एट, और फोर्टी में से थर्टी टू माइनस करेंगे तो एट। ओके, तो अब ये तालिका क्या बता रही है हमें, यहाँ पे देखेंगे हम कि जो हमारा ए आर है और एम आर है, ठीक है, आठ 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 आठ, ठीक है, कि एक मात्रा बेचने पर भी ए आर और एम आर बराबर, दो बोतल बेचने पर भी दोनों बराबर, तीन बोतल बेचने पे भी बराबर, पांच बोतल बेचने पे भी बराबर। तो जो बात हमने कही कि पूर्ण प्रतियोगिता में ए आर एम आर के बराबर क्यों होता है, तो ये बता दिया हमने, ये इसलिए हो रहा है कि यहाँ पर जो प्राइस दिया हुआ है फर्म को उद्योग के द्वारा निर्धारित है, आपको जो मूल्य हमने दिया है उसी रेट पे आप क्या करेंगे, बोतलों को बेचने का काम करेंगे, ठीक है। तो जब एक समान मूल्य रहता है, और यह कब होता है, यह पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में ही होता है, जब Perfect Competition होता है तभी जाके वस्तु का मूल्य एक समान होता है। तो जब मूल्य एक समान होगा तभी जाके A R is equal to क्या हो जाएगा, एम आर हो जाएगा। A R is equal to M R अर्थात आठ किसके बराबर है, आठ के बराबर है, ये भी आठ है, ये भी आठ है, ये भी आठ है, ये भी आठ, ये भी आठ है, ये भी आठ है। ओके, तो इस प्रकार से इस तालिका को याद रखना है आपने कि किस प्रकार से कि ए आर की और एम आर की वैल्यू क्या होती है, एक जैसी होती है। अब यहाँ पे और देखिए कि जो ए आर है और एम आर है, ठीक है, एक से लेकर और पाँच तक, ए आर और एम आर जो है वो प्राइस के बराबर है। किसके बराबर है, प्राइस के बराबर है। तो पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में क्या होता है कि ए आर is equal to M R is equal to P, ठीक है, कि ए आर बराबर M R is equal to क्या हो जाएगा, पी, अर्थात पी फॉर प्राइस। ये जो होता है इन दोनों का जो मान होता है, जैसे यहाँ पे आठ है, यहाँ पे भी आठ है, तो किसके बराबर है, पी, इस प्राइस के बराबर होता है। तो पूर्ण प्रतियोगिता की दशा में A R is equal to M R बराबर पी, ठीक है, अर्थात यह कीमत के बराबर होता है। कौन होता है कीमत के बराबर? कीमत के बराबर ए आर अर्थात औसत संप्राप्ति और सीमांत संप्राप्ति पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में किसके बराबर होती है, प्राइस अर्थात मूल्य के बराबर होती है। एक बार पुनः देखिए, ए आर कितना है आठ, एम आर कितना है आठ, दोनों बराबर हो गया। कीमत कितनी है आठ, किसके बराबर है, प्राइस के मूल्य के बराबर हो गया। तो इस प्रकार से पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में जो ए आर होता है, एम आर होता है, वह प्राइस को भी बतलाता है कि सब क्या है, एक दूसरे के बराबर है, इक्वल हैं। इस तालिका को समझने के बाद अब बनाते हैं इसका फिगर, रेखाचित्र, कि फिगर पर ए आर और एम आर कैसे आता है और एक दूसरे के बराबर कैसे दिखाई देते हैं। ओके, तो इसके लिए क्या करना है हमने कि रेखा चित्र बनाने के लिए हमने इस प्रकार से दो क्या करने हैं, अक्ष लेने हैं, ठीक है। इस पे लिखेंगे एक्स, इस पे ओ और इस पे वाई। इस प्रकार से ये वाई अक्ष हो गया और ये हमारा एक्स अक्ष हो गया। तो हमारा जो ये ओ एक्स अक्ष है ये, ठीक है, या एक्स एक्सिस है, इस पर हमने क्या दिखाना है, ए दिखाना है, क्वांटिटी, ठीक है, मात्रा जो बेची जा रही है, इसको आउटपुट भी कहते हैं और निर्गत के नाम से भी जाना जाता है। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम दिखा रहे हैं A R is equal to M R के बराबर होता है। ओके, तो हर जगह देख रहे हैं आप आठ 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 आठ, ठीक है, यहाँ भी प्राइस आठ आठ आठ। ओके, तो इस प्रकार से इस अर्थात वाई अक्ष पे हमने क्या दिखाना है, ए आर बराबर एम आर, अर्थात दोनों की आई को हमने इस पे लेना है और साथ में ही यहाँ पे हम प्राइस को भी दिखाएंगे। ओके, तो पूरी लाइन पे हमने तो केवल एट को ही लेना है, ठीक है, चाहे यहाँ से उठा लो चाहे, ठीक है, ये तीनों एक दूसरे के ही बराबर हैं। तो हम मान लेते हैं कि एट यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, बीच में लेंगे और हमने लिख दिया यहाँ पे कीमत, क्या लिखना है, पी फॉर होता है प्राइस या कीमत, हमने इस पे लिख डाली। ओके जी, अब देखिए इतना बात, इतना काम तुमने कर दिया और कीमत कितनी आई, एट रुपीज़ आई। कितनी रुपीज़ आ रही है, एट रुपीज़ आ रही है। अब आप इसके बाद क्या करना है, नीचे पे निर्गत कितना है, जीरो से लेकर पाँच तक है, तो यहाँ से लेकर पाँच सेंटीमीटर की लाइन खींचिए और उसको पाँच बराबर भागों में बांटिए, one two three four and five, one two three four and five, इस प्रकार से इसके पांच बराबर भाग हो गए, ठीक है। अब देखिए कि पी ये दे रखा है, जब क्वांटिटी क्या है, जीरो है, कुछ नहीं बेचा जा रहा है, जीरो है तो प्राइस कितना है, आठ रुपया, तो यहाँ पे एक पॉइंट लग गया, ओके। अब जब एक बोतल बेची गई, ठीक है, तो ए आर कितना है, आठ रुपया, और एम आर कितना है, आठ रुपया, तो दोनों का लिए एक ही यहाँ पे पॉइंट लगेगा, क्योंकि ऐसा नहीं कि एक रेखा के ऊपर दूसरी रेखा आ गई, क्योंकि दोनों का मान बराबर है, इसलिए जो रेखा जाएगी वो एक ही होगी, क्योंकि यहाँ भी एट है और यहाँ भी एट है, ठीक है। अब दूसरी बोतल बेची तब भी एट है, तीसरी बोतल बेची एट है, ठीक है, तो दूसरी बोतल बेची तो यहाँ पे एक पॉइंट लगा दिया, ठीक है, इस आठ रुपये के सामने। तीसरी बोतल बेची आठ रुपया, चौथी बोतल बेची आठ रुपया, पांचवी बोतल बेची आठ रुपया, ठीक है। अब इन बिंदुओं को आपस में मिला दीजिए। अब देखिए ये हो गया हमारा A R is equal to M R is equal to P, क्योंकि पहले बता चुका हूँ यहाँ पे पी हमारी कीमत आठ रुपया, ठीक है, हमारा ए आर आठ रुपया, एम आर आठ रुपये, हर जगह नीचे की ओर उतरो और चाहे ऊपर की ओर जाओ नीचे की ओर जाओ, सब हर जगह आठ आ रहा है, आठ आठ आठ, इसलिए A R is equal to M R, और ये हो जाती है हमारी प्राइस लाइन। यहाँ पे देखिए, इसलिए ये जो रेखा होगी हमेशा पड़ी होगी पूर्ण प्रतियोगिता की दशा में। तो यदि आप इसको समझ गए हैं तो आपको ध्यान में रहेगा कि ये पड़ी रेखा क्यों होती है और ये दोनों एक दूसरे के बराबर क्यों होते हैं, और यह प्राइस का प्रतिनिधित्व भी करता है कि प्राइस के ही बराबर क्यों होता है। हमेशा जब ऐसी लाइन आपको दिखाई देगी और यहाँ पे कहा जाएगा कि A R is equal to M R होता है, तो आपको ध्यान में आना चाहिए कि भाई ये क्यों आता है। तो इसके लिए इस तालिका का हमें नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। अब जब ये नॉलेज हमें रहेगा तालिका का, उसके बाद हमें ये रेखा चित्र भी पता है तो तुरंत पता लग जाएगा कि यहाँ पे लिखा है कि A R is equal to M R होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ए आर भी दिखा रहा है, बराबर एम आर दिखा रहा है, और तीसरा क्या दिखा रहा है, प्राइस, क्योंकि तीनों यहाँ पे एक दो तीन, एक दो तीन, कई बार मैंने इसको रिपीट कर दिया है। तो इस प्रकार से ए आर भी दिखा रहा है, इक्वल टू एम आर भी दिखा रहा है, और इसी को हम कहते हैं प्राइस की लाइन भी कहते हैं। तो इस प्रकार से यह हॉरिजॉन्टल लाइन है इस अक्ष के समांतर, एक्स अक्ष के समांतर यह हमारी क्या है, प्राइस लाइन भी है। तो कहीं पे इसको प्राइस लाइन के रूप में दर्शाया जाएगा, ओके, तो पड़ी रेखा होगी। कहीं पे प्राइस नहीं लिखा है, A R is equal to M R लिखा है कि पूर्ण प्रतियोगिता दशा में कि ए आर जो होता है एम आर के बराबर होता है। ऐसी स्थिति में जो रेखा होगी A R is equal to M R की, वो एकदम से कैसी होगी, पड़ी रेखा होगी। कैसी रेखा होगी, पड़ी, ये उसको कहते हैं क्षैतिज रेखा। कैसी रेखा कहते हैं, क्षैतिज रेखा के नाम से इसको जाना जाता है।
ओके, अगला आता है, इसी को क्या कहते हैं, मांग रेखा के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। कौन सी मांग? पूर्णतया, ठीक है, पूर्णतया लोचदार मांग, लोचदार मांग, पूर्णतः लोचदार मांग की स्थिति में क्या होता है, जो मांग रेखा होती है वो भी क्या होती है, ऐसी पड़ी होती है, ठीक है। कीमत फिक्स होता है, अब चाहे आप एक वस्तु बेचो, ठीक है, तो कीमत वही रहेगी, चाहे दो बेचो तब भी प्राइस आठ ही रुपया है, तीन बेचो तब भी प्राइस उतना ही है, चार बेचो तब भी प्राइस उतना है, पांच बेचो तब भी उतना ही है, ठीक है। पांच बेचो आठ रुपया, ठीक है, एक बेचो आठ रुपया, तीन बेचो आठ रुपया। उस प्रकार से यह कहीं पर स्थिति के अनुसार पूर्णतः लोचदार मांग का वक्र भी होता है। यह रेखा कौन सी रेखा, जो हम ए आर और एम आर कह रहे हैं, ये तो होता ही है, A R is equal to M R भी होता है, और A R is equal to M R की जो वैल्यू होती है वो प्राइस होती है। तो ये प्राइस लाइन भी हो गई, यह पूर्णतः लोचदार मांग की रेखा भी हो गई, और ये रेखा हमें यह भी दर्शा रही है कि ए आर और एम आर पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में एक दूसरे के बराबर होती हैं। ओके, तो इस प्रकार से पूर्ण प्रतियोगिता में औसत आगम और सीमांत आगम बराबर क्यों होते हैं, इसका आंसर इसमें मैंने आपको बताया कि ये होता क्यों है। कि एक बार इसी को हम रिपीट कर लेते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में फर्म उद्योग द्वारा दी गई कीमत पर ही वस्तु को बेचती है। तो हमने कहा बोतल दी तो बोतल आठ रुपए के हिसाब से प्राइस वही रहेगा। अब फर्म जिसकी फर्म है वो चाहे तो बोतल कम बेच सकता है, ज़्यादा बेच सकता है, ये उसके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। लेकिन कीमत वह जो देगा, ये जिस पे बेचेगा, वह डिपेंड करता है कि फैक्ट्री वाले ने उसको किस कीमत पर दिया है। कि जैसे मैंने आपको बोतलम कंपनी का उदाहरण दिया था कि बोतलम कंपनी ने मुझे ज़्यादा, मेरी फर्म है कि मुझे आठ रुपये के हिसाब से बोतलें दी है। अब मैं देखता हूँ कितना बेचना चाहता हूँ, अब बेचूंगा मैं किस हिसाब से, जितनी डिमांड होगी, ठीक है। तो उदाहरण हमने पाँच तक का लिया है, ठीक है, कि हमने पाँच बोतल बेची, ओके जी, कि पाँच, यहाँ पे हमने चार बेची, यहाँ पे तीन बेची, यहाँ पे दो बेची, यहाँ पे एक बेची, ओके। तो कुल मिलाकर कितनी बोतलें बिक जाएंगी, इन सबको टोटल जोड़ लेंगे, ठीक है, इसको भी जोड़ लेंगे या इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, सबको जोड़ने के बाद आठ से गुणा कर देंगे और इसको जोड़ कर देंगे तो क्या हो जाएगा, टी आर बराबर निकल कर आ जाएगा। तो इस प्रकार से जब भी आपको ये रेखा पे लिखा ले, लिखा रहे ए आर बराबर एम आर होता है। आगे क्योंकि हम जब आगे पढ़ाएंगे तो इसी प्रकार के बीच में आएगा कि A R is equal to M R होता है, सीधे हमने रेखा ड्रॉ कर दी। तो वहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि स्टूडेंट के सामने कि ऐसा क्यों होता है, तो हमने इसको यहाँ पे बताया क्यों कि हमने इसको यहाँ पे बताया। तो जब हमको यहाँ पता है कि जब इसकी वैल्यू सब जगह एक जैसी है तो ठीक है, तो ये भी एक ही जैसा तो बनेगा, ठीक है, एकदम से पड़ी रेखा होगी। तो इस प्रकार से ये हुआ हमारा कि पूर्ण प्रतियोगिता में औसत आगम और सीमांत आगम एक दूसरे के क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और क्यों होते हैं और किस लिए होते हैं, ये सारा का सारा डिटेल इस वीडियो में हमने लिया है। साथ में अंत में यहाँ पे लिखा हुआ है Trishul Education. यदि आपको लगता है कि ये, ये वीडियो तो आपके ज्ञान को बढ़ाता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ शेयर भी कीजिए।